Hello guys, money transfer करने के तो बहुत सारे तरीके होते हैं और चेक उनमें से एक है। तो बहुत सारे लोग गलती कर देते हैं जब वो चेक को फिल कर रहे होते हैं और इसी के वजह से उनका चेक जो है वो कैंसिल हो जाता है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ चेक को करेक्टली कैसे फिल करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं गाइस। तो चलिए मैं आपको स्टेप्स बताता हूँ कैसे फिल करते हैं एक चेक को। तो फर्स्ट स्टेप है हमारा यहाँ पे डेट कॉलम। यहाँ पे आपको डे लिखना है, यहाँ पे आपको मंथ और यहाँ पे आपको ईयर लिखना है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो यहाँ पे कॉर्नर में भी लिखी हुई है, वैलिड फॉर 3 मंथ्स ओनली, यानी कि 3 मंथ्स तक ये चेक वैलिड रहेगा। 3 मंथ्स में आप कभी भी इस चेक से पैसे withdraw कर सकते हैं। After 3 months this will be invalid और ये किसी भी यूज़ का नहीं होगा। तो गाइज यहाँ पे हमें दूसरा ऑप्शन मिल जाता है पे का। तो यहाँ पे आपको सेल्फ लिखना है अगर आप अपने अकाउंट से ही पैसा निकालना चाहते हो। और ये दूसरा वे है पैसा निकालने का, जैसे हम ATM से पैसा निकालते हैं। और किसी कंपनी को देना है तो फिर आप उस कंपनी का नाम लिख सकते हैं इस पे वाले ऑप्शन में। तो गाइज़ ये चेक आप किसी भी पर्सन को भी दे सकते हैं और अगर पर्सन को दे रहे हैं तो आपको यहाँ पे उस पर्सन का पूरा नाम लिखना पड़ेगा। और यहाँ पे हमारा जो तीसरा ऑप्शन है वो देखिए, यहाँ पे आप अमाउंट जितना भी डाल रहे हो वो आपको न्यूमेरिकल फॉर्म में लिखना है। तो जैसे मैं 10 डालता हूँ तो फिर मुझे न्यूमेरिकल फॉर्म में 10 लिखना है। और थर्ड ऑप्शन है यहाँ पे रुपीस का, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे अदा करें भी लिखा हुआ है। जो भी आपने न्यूमेरिकल में लिखा हुआ था, जैसे मैंने 10 रुपीज़ लिखा हुआ था तो वो मुझे यहाँ पे भी 10 रुपीज़ लिखना है, बट स्टेटमेंट फॉर्म में लिखना है। तो guys let's say example of 1000 rupees, तो यहाँ पे आपको 1000 लिखना है। और यहाँ पे जो रुपीज़ का ऑप्शन है यहाँ पे आप इंग्लिश या तो हिंदी में जो भी आपने 1000 रुपीज़ लिखा है उसको अदा कर सकते हैं शब्दों में। और इंग्लिश और हिंदी के अलावा आपको कोई भी लैंग्वेज नहीं लिखनी है। तो गाइस किस अकाउंट से आप पैसा निकाल रहे हैं उस अकाउंट का यहाँ पे नंबर लिखा हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हैं। और चेक आप अगर चेक करना चाहते हैं तो फिर ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का चेक है। और यहाँ पे आपने नोटिस किया होगा SB account लिखा है, इसका मतलब है सेविंग्स बैंक अकाउंट। और गाइज यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको अपने सिग्नेचर या तो यहाँ पे आपको सिग्नेचर करना है। यहाँ पे क्लियर शब्दों में लिखा हुआ है प्लीज़ साइन अबो।
तो गाइज़ यहाँ पे आपको अपने साइन करने हैं या तो हस्ताक्षर करने हैं और यहाँ पे क्लियर शब्दों में लिखा हुआ है प्लीज़ साइन अबोव। तो यहाँ पे आपको अबोव ही साइन करना है, मतलब ऊपर ही साइन करना है। अगर आप नीचे साइन कर देंगे तो फिर पूरा का पूरा चेक इनवैलिड हो जाएगा, not usable हो जाएगा, आप इसे यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो गाइज़ आपको कोई पूछेगा कि चेक का नंबर क्या है, तो फिर चेक का नंबर ऑलवेज 6 डिजिट नंबर होता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं 277978। तो ये है हमारा चेक नंबर और ये है हमारा MICR code, magnetic ink character reader का कोड है, चेक करने के लिए कि ये जो चेक है ये रियल है कि नहीं। और ये है हमारा RBI का अकाउंट नंबर। तो RBI मतलब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का ये अकाउंट नंबर है। और यहाँ पे ये दिया गया है ट्रांजैक्शन ID। अगर गाइस आप अपने होम ब्रांच में चेक डिपॉजिट करना चाहते हैं तो फिर आप मोर देन 10 लाख withdraw कर सकते हैं, बट अगर नॉन होम ब्रांच में है तो फिर ओनली 10 लाख वैलिड है। तो गाइस अभी भी मैं आपको इसे लाइव करके दिखाता हूँ। तो आज का डेट है 14th of Jan 2021 और गाइज हम ये खुद के बैंक अकाउंट से निकालना चाहते हैं तो सेल्फ लिखेंगे और वो भी सब लेटर्स कैपिटल में। देख सकते हैं मैंने सेल्फ लिखा है, सब लेटर्स कैपिटल में है। और यहाँ पे अमाउंट लिख देते हैं 5000। यहाँ पे स्टेटमेंट फॉर्म में हमें, तो गाइज यहाँ पे जो हमने अमाउंट लिखा हुआ था 5000, उसके सामने हमें ऐसा कुछ सिंबल डालना है ताकि उसके आगे कोई और भी नंबर ना डाल दे। और यहाँ पे हमने 5000 लिखा था तो यहीं पे भी 5000 लिखना है कैपिटल लेटर्स में। तो 5000 ओनली लिखना है आपको। देख सकते हैं मैंने 5000 ओनली लिख दिया है। तो गाइज़ यहाँ पे आपको फिर सिग्नेचर करना है। ये मेरी मम्मी का चेक है तो फिर मैं ऐसे ही आपको दिखाने के लिए सिग्नेचर कर देता हूँ, क्योंकि हमें तो इसे, तो गाइज़ मैं आपको खाली यहाँ पे दिखाने के लिए लिख रहा हूँ, बट जिसके नाम से चेक है उसको ही यहाँ पे जो है साइन करना है।
देख सकते हैं हमने साइन भी कर दिया है। Now our cheque is completely ready. तो गाइज़ यहाँ पे मैंने कैपिटल में लिखा है ताकि जो भी देखेगा उसे थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा दिखेगा और अच्छा दिखेगा। आप इसे स्मॉल लेटर्स में भी लिख सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो। और गाइज़ यहाँ पे मैंने सेल्फ लिखा हुआ है और आप किसी और को अगर चेक देना चाहते हैं तो फिर उनका नाम यहाँ पे लिख दीजिए। और एक चीज़ याद रखिएगा कि ये जो चेक है अगर आप उनका नाम लिखते हैं तो फिर वो ओनली कैश ले सकते हैं इस चेक के द्वारा। तो गाइस आप जिसको भी ये quequedeposit कर रहे हैं, आप अगर उसे कैश नहीं लेना चाहते हैं और उसके अकाउंट में पैसा डलवाना चाहते हैं तो फिर यहाँ पे कॉर्नर में आप दो ऐसे लाइंस ड्रॉ कर लीजिए। तो या इसका मतलब है कि आप उसके अकाउंट में पैसा डलवाएंगे। और आप चाहें तो एसी पे भी लिख सकते हैं, बिना इसके भी चेक वैलिड है, बट आप अगर चाहें तो फिर ये लिख सकते हैं। तो गाइज़ अब ये जो चेक है ये पूरा रेडी टू यूज़ है, आप कभी भी यूज़ कर सकते हैं 3 मंथ्स के अंदर अंदर। तो गाइज़ इसी चेकबुक में जब आप चेक फिल कर देते हैं उसके बाद यहाँ पे आपको एक रिकॉर्ड स्लिप मिलती है जहाँ पे आप अपना चेक नंबर डालेंगे। जैसे कि यहाँ पे चेक नंबर लिखा हुआ है, जो 6 डिजिट का नंबर मैंने आपको बोला हुआ था उसको यहाँ पे आपको डालना है। फिर जो डेट हमने फिल करी थी वो भी आपको यहाँ पे डालना है। इन फेवर ऑफ मतलब किसके लिए ये चेक फिल किया है। यहाँ पे मैंने सेल्फ लिखा है तो फिर मैं सेल्फ डाल दूंगा। अगर किसी के लिए किया है तो फिर आप उसका नाम भी डाल सकते हैं। और चेक अमाउंट, कितना अमाउंट है, हमने यहाँ पे 5000 अमाउंट फिल किया है तो फिर यहाँ पे भी 5000 लिख देंगे। तो इसका बेनिफिट क्या है गाइस, अगर आप इन फ्यूचर में इस चेक को कैंसिल करवाना चाहते हैं, इसको इनवैलिड करवाना चाहते हैं, तो फिर आप यहाँ पे जस्ट बैंक को ये जो चेक नंबर है उसे देख के इस चेक को कैंसिल करवा सकते हैं।